तो दोस्तों, आज हम नाश्ते के लिए एक बहुत ही बढ़िया रेसिपी लेकर आए हैं। काफ़ी हेल्दी है, बहुत ही कम वक्त में बनके तैयार होगा और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप इसे breakfast में या फिर स्नैक्स की तरह या फिर जब भी आपको भूख लगे आप इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हैं।
बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो hello friends, welcome to Sofikas kitchen.
आज सुबह ही मेरे हाथों से 3 अंडे टूट गए, तो इसे बाउल में इस तरह से मैंने निकाल लिया है और अब हम इसे बढ़िया से फेंट लेंगे। तो जब अंडे टूट ही गए हैं तो क्यों ना इससे एक बहुत ही बढ़िया healthy breakfast बनाया जाए, यही सोच के मैंने अंडे को अच्छे से फेंट लिया है। इस तरह से आपको फेंटना है झाग आने तक। अब लिया है 2 कच्चे आलू, तो आलूओं को इस तरह हम कट लगाएंगे। देखिए इस तरह से 4-5 भागों में हम इसे कट कर लेंगे। फिर ये जो कद्दूकस करने वाला है, इसमें जो ये स्लाइसेस वाला साइड है, इसमें हम इस तरह से इसे स्लाइसेस में कट कर लेंगे। इससे क्या होगा कि आलू जो है वो इक्वल से कट हो जाएंगे। ये देखिए बिल्कुल बराबर से कट हो रहा है। तो इसी तरह से दोनों आलू को जो है हम इस तरह से कट लगा लेंगे। अब ये मैंने थोड़ी सी सब्जी ली है। आपके घर में जो भी सब्जी है, अगर बच्चे कोई सब्जी नहीं खाते हैं आप उसे भी इसमें शामिल कर सकते हैं। तो मैंने गाजर, कैप्सिकम और प्याज लिया है और सब्जी का मात्रा जो है वो भी आप अपनी पसंद अनुसार रख सकते हैं। तो अब हमने पैन में डाल दिया है 2 चम्मच ऑयल, ये रिफाइंड ऑयल है। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे, फिर इसे इस तरह से हम फैला देंगे पैन पे और गैस की फ्लेम को जो है हम मीडियम लो पे रखेंगे। और अब हम जो आलू हमने स्लाइस करके रखे थे उसे इस तरह से फैला देंगे। अब कटे हुए गाजर, कैप्सिकम और प्याज को भी हम इसमें डाल देंगे। तो सब्जियां जो है वो थोड़ा बारीक ही काटिएगा ताकि आलू के साथ ही ये सब्जी पक जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, करीब आधे छोटे चम्मच हमने इसमें डाला है। अब डालेंगे आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही आधे छोटे चम्मच चिली फ्लेक्स। अब सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इस सब्जियों को हमें कम आंच पे ही ढक के पकाना है। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालनी है। आप इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे तो ये बहुत ही बढ़िया से पक जाएंगे, क्योंकि सब्जी जो है वो बारीक कटा हुआ है और सब्जियों में भी काफ़ी पानी होता है, तो इसी से ये अच्छे से पक जाएंगे। तो मुझे करीब 7-8 मिनट लगा है इस सब्जी को पकाने में। मैंने बीच बीच में 1-2 बार इसे चलाया है, अलट पलट करके दिया है और इस तरह से देखिए सब्जी हमारा बहुत ही बढ़िया से पक चुका है। तो ये सब्जी अभी हमारा लगभग तैयार है। तो इसे अभी हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और निकाल लेंगे और इसे हम ठंडा होने देंगे।
तो सब्जी जो है हमारा देखिए ठंडा हो चुका है। तो अब जो हमने अंडा फेंट के रखा था उसमें हम सब्जियों को ऐड कर देंगे।
ये रेसिपी जो है ना बहुत ज़्यादा हेल्दी है और ये रेसिपी खाने में भी बहुत टेस्टी है, बिल्कुल सॉफ्ट सा बनता है। आप इसे सॉस चटनी किसी के भी साथ खा सकते हैं।
तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, ये अभी तैयार है। पैन को हमने दोबारा से गैस पे चढ़ा दिया है। आंच को बिल्कुल मीडियम लो पे रखा है और इसमें हमने 2 चम्मच ऑयल डाला है। इस तरह आपको इसे पैन के चारों तरफ बढ़िया से लगा लेनी है ऑयल को। और ये जो पैन है इसे बहुत ज़्यादा गर्म आपको नहीं करनी है और जैसे ही हल्का सा गर्म हो जाए आप इस मिक्सर को इसमें डाल दीजिएगा। अंडा जो है वो बहुत जल्दी कलर ले लेता है, इसीलिए आपको फ्लेम जो है वो बिल्कुल लो पे रखनी है। लो फ्लेम पे हमें इसे पकाना है। इस तरह से आप इसे फैला दीजिएगा। अब इसके ऊपर हम एक टुकड़े पनीर को कद्दूकस करके डाल देंगे। अगर आपके पास पनीर नहीं है तो आप चीज़ भी डाल सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो बिना कुछ डाले ही आपका नाश्ता बहुत ही बढ़िया बनेगा। आप ऐसे ही बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनेगा। तो ये देखिए हमने जो है पनीर को डाल दिया है। अब ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसके साथ ही थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर हम इस तरह से छिड़क देंगे। हमने पनीर में और अंडे में भी नमक का इस्तेमाल नहीं किया है, इसीलिए हमने ऊपर से थोड़ा सा डाला है। और अब हम इसे ढक के करीब 6-7 मिनट तक इसे लो फ्लेम पे पकने देंगे और 6-7 मिनट होने के बाद हम इसे चेक करेंगे। ये देखिए 6 मिनट हो चुका है। इसके किनारे देख के आप समझ गए होंगे कि ये नीचे से बहुत ही अच्छे से पक चुका है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया से ये पका हुआ है। अब ऊपर से एक प्लेट डाल के हम इसे पलट लेंगे। ये काम थोड़ा सावधानी से कीजिएगा क्योंकि पैन जो है वो काफ़ी गर्म होता है। और ये देखिए कितना बढ़िया ये पक चुका है। तो इसे हम पलट के फिर से डाल देंगे और आपको फिर से ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। ये कम फ्लेम पे बढ़िया से पक जाएंगे। तो 2-4 मिनट फिर से हम उस साइड को पका लेंगे। अगर आपका पैन नॉन स्टिक नहीं है तो आप किनारों में से थोड़ा सा ऑयल ज़रूर डालिएगा। और ये नॉन स्टिक है इसलिए मैं इसमें ऑयल बिल्कुल नहीं डाल रही हूँ। और अब ये देखिए बहुत बढ़िया से हमारा ये पक चुका है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो बहुत ही आसानी से बनने वाला ये नाश्ता है, आप देख सकते हैं। गरम है तो मैं इसीलिए इसको अभी ऐसे ही निकाल रही हूँ। और ये देखिए गर्मा गर्म नाश्ता जो है हमारा बनके तैयार है। इससे हेल्दी सुबह का नाश्ता कुछ हो ही नहीं सकता है। ये टेस्टी है, हेल्दी है, बच्चे बड़े सभी को पसंद आने वाली नाश्ता है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको रेसिपी कैसा लगा। और अगर ज़रा भी अच्छा लगा हो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो इसी के साथ ही विदा लेते हैं। Good bye and take care.